जय श्री राम मेरे सिंह राशि के प्यारे जातक जातिका, मैं हूं आपके साथ आपका अपना Dr. Raj Mishra। कैसा व्यतीत होगा आखिर नवंबर आपके लिए? अगर देखा जाए november 2024 आखिर किस प्रकार आपके लिए व्यतीत होने वाला है, क्या खास है? एक बात जरूर कह सकता हूं, नवंबर में स्टार्टिंग में हाँ आपके राशि स्वामी सूर्य जरूर नीचस्थ रहने वाले हैं, लेकिन उसके साथ अगर बात किया जाए तो दशम भाव पर स्वग्रही, शुक्र की स्वग्रही दृष्टि, बुध की लाभेश की दृष्टि और बृहस्पति की उन दोनों पर दृष्टि, यानी पंचम का दशम का जो एक राजयोग ज्योतिष के अंदर और लाभेश और धनेश का जो राजयोग ज्योतिष के अंदर कहा जा सकता है, वो राजयोग आपकी राशि में बनने जा रहा है। यानी इस प्रकार का महीना सिंह राशि के लिए ना तो इससे पहले कभी बना है। इस प्रकार ग्रहों की युति कार्तिक महीने के अंतर्गत ना तो पहले कभी बनी है और ना ही भविष्य में बने इस प्रकार की परिस्थिति है। तो ये जानने की आवश्यकता है कि युति आखिर आपके लिए क्या फल देने वाली है, क्या रिजल्ट होने वाला है इस महीने, क्या कोई चमत्कार का संयोग है, तो इस पर चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले आपको एक बात बताना चाहता हूं, यदि आप चाहते हैं श्री राम कथा, श्रीमद् भागवत कथा, श्री शिव महापुराण की कथा आपके क्षेत्र में हो और वो कथा मेरे द्वारा हो और वो कथा संगीतमय हो, तो प्लीज आप मुझे संपर्क कर सकते हैं मेरे साथ और इस कार्यक्रम को देश या विदेश में आप आयोजित कर सकते हैं। चलिए आपको बताते हैं कि आपके लिए और हम क्या करते हैं। रात को 9 बजे और दोपहर को 12 बजे फ्री में आपके लिए लाइव आते हैं, आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। बाकी समय कॉल अपॉइंटमेंट लेकर आप मेरे साथ बात कर सकते हैं। तो स्वास्थ्य को लेकर के सबसे पहले थोड़ी चर्चा कर लेते हैं, सब विषय पर थोड़ा-थोड़ा चर्चा करेंगे जितना समय है, लेकिन हेल्थ आखिर कैसा रहेगा आपका 2024 के नवंबर महीने में। हाँ, राशि स्वामी नीचस्थ जरूर रहेंगे आपके 16 तारीख तक, इस कारण से बहुत सारी यात्राएं होने वाली है। भाग दौड़ का खास योग आपकी राशि के अंतर्गत नवंबर 2024 में नजर आ रहा है, लेकिन उस भाग दौड़ का जो परिणाम है वो आपको अच्छा प्राप्त होने वाला है। प्रोफेशनली अगर मैं उस भाग दौड़ के परिणाम को लेकर के बात करूं तो अच्छा होगा। मंथ स्टार्टिंग में आपको ऐसा लगेगा कि मेरे काम रुक रहे हैं, गुरुजी ने ऐसा बताया था कि मेरा जीवन अच्छा होगा, नवंबर अच्छा होगा, लेकिन मेरे कार्य तो रुक रहे हैं। उससे भयभीत नहीं होइएगा, परेशान नहीं होइएगा, मेहनत करते हुए चले जाइएगा। अंत में जैसे ही 16 तारीख को सूर्य अपना राशि परिवर्तन करेंगे, वैसे ही उसका जो परिणाम है वो आपके लिए बहुत ही शानदार हो जाएगा। तो स्टार्टिंग में भाग दौड़ दिख रहा है, स्टार्टिंग में मन परेशान रहेगा ऐसा दिख रहा है, लेकिन अंत भला तो सब भला, अंत में उसका परिणाम बहुत अच्छा होगा। मेरे दृष्टि से फिजिकल स्वास्थ्य आपका नवंबर में बेहतरीन रहेगा। मेंटल स्वास्थ्य थोड़ा सा परेशान करने वाला हो सकता है, मानसिक स्वास्थ्य पर ध्यान रखने की आवश्यकता है। लेकिन अब दूसरी बात कर लेते हैं, हेल्थ तो ठीक है बात कर लिया हमने, आखिर प्रोफेशनल लाइफ का क्या रहेगा? पैसे को लेकर के भी चिंताएं रहती हैं। तो एक बात आपको बता देता हूं, प्रोफेशनल लाइफ आपका नवंबर में बहुत ही शानदार रहेगा। मैं बहुत शानदार की बात कर रहा हूं। नौकरी से स्विच करके बिजनेस की तरफ आप जाएं या बिजनेस करने का विचार आपके मन में उत्पन्न हो, ये आपकी राशि पूरी तरह से दिखा रही है। नौकरी में कुछ नई रिस्पॉन्सिबिलिटीज आपको मिलेंगी, इस प्रकार की कंडीशन आपके लिए दिख रही है। व्यापार में काफी भाग दौड़ और उस भाग दौड़ का बहुत अच्छा परिणाम आपको प्राप्त हो, इस प्रकार की कंडीशन दिख रही है। इवन अगर मैं बात करने का प्रयास करूं कि क्या नौकरी में प्रमोशन वगैरह हो सकता है, डेफिनेटली नौकरी में प्रमोशन का योग दिख रहा है। क्या पैसे को लेकर आखिर नवंबर कैसा रहेगा? तो साहब शेयर मार्केट से मुझे बहुत अच्छा लाभ दिख रहा है, नौकरी में और प्रॉपर्टी प्राप्ति का भी योग दिख रहा है। मुझे एक जो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज दिख रही है, आर्थिक लाभ यानी नवंबर में रहेगा। नवंबर आपका पैसे की दृष्टि से बहुत शानदार व्यतीत होगा। शेयर मार्केट से, लॉटरी से, सट्टा इत्यादि से पैसा आता हुआ पूरी तरह से दिख रहा है। नवंबर में मैं आपको स्थान परिवर्तन करते हुए देख रहा हूं। चाहे आप घर परिवर्तन करेंगे, चाहे आप नौकरी परिवर्तन करेंगे, आपके स्पेशली जो मैं देख रहा हूं वो जिस गांव में रहते हैं उस गांव से दूर जाने का, जिला से, प्रदेश से, देश से दूर जाने तक का योग दिख रहा है। इस महीने आपका जो भाग्य है वो विदेश में छुपा हुआ है। विदेश से कुछ ऐसे ऑफर प्राप्त होंगे जो आपके जीवन में सुंदर परिवर्तन देने वाले होंगे। तो विदेश यात्रा का योग भी इस महीने दिख रहा है। साथ में आर्थिक परिस्थितियां इस महीने अच्छी दिख रही हैं। प्रोफेशनल लाइफ बहुत ही शानदार मुझे इस महीने नजर आ रहा है, इस प्रकार की कंडीशन है। आखिर अगर हम बात करें मैरिड लाइफ को लेकर के तो उसकी कंडीशन क्या रहेगी, जीवन साथी के साथ क्या कंडीशन रहेगी। लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि आपके एजुकेशन की परिस्थिति क्या रहेगी, संतान को लेकर क्या कंडीशन रहेगी और प्रेम संबंध की क्या परिस्थिति होगी। तो क्योंकि बृहस्पति वक्री भी होंगे और उसके साथ अगर देखा जाए तो बृहस्पति आपके नवम भाव और दसम भाव दोनों भाव से प्रभावित करेंगे। संतान के लिए चल रही चिंताएं इस महीने दूर होंगी। विद्या अध्ययन में अच्छा मन लगेगा और सरकारी क्षेत्र में रुका हुआ कार्य भी आपका पूर्ण होगा। तो विद्या अध्ययन को लेकर के चिंतित ना हो, इस महीने जो पढ़ेंगे वो अच्छा याद होगा। संतान को लेकर के परेशानियां आपकी दूर होंगी, उसके बिहेवियर इत्यादि के अंदर चेंजेस आएगा। संतान की मैरिज इत्यादि का योग बनेगा। इवन पुत्र या पुत्री को बच्चा नहीं हो रहा, उसको लेकर परेशान हो रहे हैं, तो वो परेशानी भी आपकी जरूर दूर होती हुई दिख रही है। प्रेमी प्रेमिका की तरफ से प्यार का इजहार इत्यादि किया जाए, नए रिलेशन में आप एंटर करें, इस प्रकार की परिस्थिति भी आपकी राशि के अंतर्गत दिख रही है। ध्यान आखिर कहां रखना होगा? प्रॉपर्टी के अलावा कहीं भी नया इन्वेस्टमेंट करने से पहले उसको बहुत अच्छी तरीके से खंगालने की, उसकी देखभाल करने की आवश्यकता होगी। जल्दबाजी में किया गया इन्वेस्टमेंट आपको नुकसान दे, इस प्रकार की परिस्थिति है, वहां आप सावधान रहेंगे। इस महीने क्या खास करने की आवश्यकता है? इस महीने भगवान विष्णु की पूजा बहुत श्रद्धा से करने की आपको आवश्यकता है। लाल कपड़े पहनने से बचें, इस प्रकार की परिस्थिति है। पिता का और भाई इत्यादि का अपमान बिल्कुल नहीं होना चाहिए, उससे आपको नुकसान होगा। रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे लाइव आता हूं, हमारे साथ जुड़िए, जानकारी प्राप्त कीजिए। भगवान आप फ्री में जानकारी प्राप्त कीजिए। डिटेल जानकारी के लिए आपको कॉल करना है, कॉल अपॉइंटमेंट छोटा सा लेना और फिर डिटेल में बात करना है। भगवान आपको प्रसन्न रखें, इसी शुभकामना के साथ इस कार्यक्रम को विराम देते हैं। आपका जुड़ने के लिए बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।